Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको side belt collar top with puff sleeve बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर क्रेप का फैब्रिक लिया हुआ है। तो सबसे पहले हम फैब्रिक को फोर फोल्ड में बिछाएंगे। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। इस तरह से फैब्रिक को मैंने फोर लेयर में बिछाया हुआ है और इसकी जो लंबाई है वो मैंने बाईस इंच की रखी है। आप अपनी पसंद से इसकी लंबाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी ऊपर से हम शोल्डर के लिए छः इंच पर निशान लगाएंगे, क्योंकि हम इसमें कॉलर नेक बनाएंगे। और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें छः इंच पर ही निशान लगाना है। तो छः इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो आपकी बेबी की चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने नौ इंच पर निशान लगाया है। ध्यान रहे बेबी की चेस्ट का चौथा भाग लेना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी बैक आर्म होल के लिए मैं डेढ़ इंच पर निशान लगाऊंगी और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाऊंगी और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक आर्म होल के लिए। अभी ऊपर से एक निशान हमें बारह इंच पर लगाना है कमर की चौड़ाई के लिए और यहाँ से हम कमर की चौड़ाई का चौथा भाग लेंगे और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने आठ इंच पर निशान लगाया है। कमर की चौड़ाई का चौथा भाग लेना है और उसमें दो इंच ऐड कर देना है। अभी नीचे से हम हिप की चौड़ाई का चौथा भाग लेंगे और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने नौ इंच का फैब्रिक लिया हुआ है। अभी साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है। टू एंड हाफ इंच पर हम गले की चौड़ाई रखेंगे क्योंकि हम इसमें कॉलर नेक बनाएंगे। अभी पीछे की गले की लंबाई के लिए हमें एक इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए हम तीन इंच पर निशान लगाएंगे। पीछे की गले की लंबाई एक इंच लेनी है और आगे की गले की लंबाई तीन इंच लेनी है और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी कटिंग कर देंगे। बैक नेक और बैक आर्म होल से हमें इसकी कटिंग कर देनी है। जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी कटिंग कर देनी है। तो ये देखिए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की हमें कटिंग कर देनी है।
तो इस तरह से मैंने कटिंग कर दी है। अभी ये मैंने फ्रंट का पार्ट लिया हुआ है और इसे मैंने खोल के रखा हुआ है। अभी इसमें हम साइड में कट लगाने वाले हैं तो पहले हम सेंटर में एक निशान लगा लेंगे। उसके बाद हम सेंटर से लेफ़्ट साइड पर दो इंच पर निशान लगाएँगे। ये कट हम लेफ़्ट साइड में ही लगाएँगे। उसके बाद जो हमने निशान लगाया है, वहाँ से हमें तिरछा तीन इंच तक एक निशान लगाना है। पहले हम सेंटर में निशान लगाएँगे, उसके बाद हम लेफ़्ट साइड में दो इंच पर निशान लगाएँगे। और जो हमने निशान लगाया है, उसके नीचे हमें तीन इंच पर निशान लगाते हुए इसमें एक कट लगा देना है, कुछ इस तरह से। तो मैंने इसमें कट लगा दिया है। तो ये मेरा फ्रंट का पार्ट है और ये मेरा बैक का पार्ट है। अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे तो इसमें मैं नॉर्मल puff sleeve बनाने वाली हूँ। आप चाहे तो जैसे थंबनेल पर दिखाते हैं, बिल्कुल वैसी स्लीव आप बना सकते हैं। तो फैब्रिक को मैंने फोर लेयर में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली हुई साइड है। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने 16 इंच की रखी है। दो इंच की नीचे से हमारी पट्टी आएगी। अभी सबसे पहले हम ऊपर से दो इंच पर निशान लगाएँगे तो दो इंच फैब्रिक हमें एक्स्ट्रा लेना है। अभी जितना भी हमारा फैब्रिक है वहाँ पर हमें ऊपर से नीचे तक दो इंच पर निशान लगाते जाना है। और जितने हमने निशान लगाए हैं उसके ऊपर हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। क्योंकि हम इसमें प्लीट्स लगाएँगे इसलिए हमें दो इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा लेना है। आप तीन इंच फैब्रिक भी एक्स्ट्रा ले सकते हैं और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी उसके आगे जितनी भी हमारी स्लीव की चौड़ाई है उतनी हमें रखनी है। तो मेरी सात इंच स्लीव की चौड़ाई है, तो आगे की तरफ मैंने सात इंच का फैब्रिक लिया हुआ है। अभी हम कैप स्लीव की लेंथ के लिए तीन इंच पर निशान लगाएंगे और जहाँ पर हमने लाइन ड्रॉ की है वहाँ पर भी हमें तीन इंच पर निशान लगा देना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है कैप स्लीव की लंबाई के लिए। और जहाँ पर हमारी खुली हुई साइड है वहाँ पर हम दो इंच पर निशान लगाएंगे सिलाई मार्जिन के लिए। और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। जैसे हम नॉर्मल स्लीव का शेप ड्रॉ करते हैं बिल्कुल वैसे ही हमें इसमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। अभी नीचे से जितनी भी आपकी बेबी की स्लीव की चौड़ाई है उतना आपको निशान लगाना है। तो मैंने चार इंच पर निशान लगाया है और दो इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए, तो मैंने छः इंच पर निशान लगाया है। और साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। दो इंच छोड़ते हुए हमें ये निशान लगाने हैं, ध्यान रहे क्योंकि दो इंच हमारी प्लेट्स में आएंगी। अभी जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसे कट कर देना है। तो इसमें नीचे से भी प्लेट्स आएंगी और ऊपर से भी प्लेट्स आएंगी।
तो देखिए मैंने स्लीव की भी कटिंग कर दी है और ये मेरी दो स्लीव है। अभी जो हमने फ्रंट नेक में कट लगाया है बिल्कुल उसी शेप की हमें एक स्ट्रिप कट करनी है। तो देखिए मैंने ये स्ट्रिप कट की हुई है। अभी सीधी साइड से ही हमें इसे जो हमने कट लगाया है उसके ऊपर रखना है और इसमें हमें सिलाई लगा देनी है। जैसा हमने कट लगाया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद ये जो पट्टी की बॉर्डर है उसे हमें फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगानी है। जो तीनों साइड की पट्टी की बॉर्डर है उसे हम फोल्ड करते हुए सिलाई लगाएंगे। उसके बाद हमें पट्टी को उल्टी साइड पर पलट देना है। तो ये देखिए मैंने इसमें पट्टी अटैच कर ली है और बाद में हम इसमें उल्टी साइड से हैंड स्टिच कर देंगे। अभी हम इसके शोल्डर ज्वाइंट करेंगे। तो सबसे पहले एक पार्ट को हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर दूसरा पार्ट हमें उल्टा रखना है। फ्रंट का पार्ट सीधा रखेंगे और बैक का पार्ट उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए मैंने इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लिए हैं। अभी सबसे पहले हम इसका कॉलर बना लेंगे ताकि बाद में हमें थोड़ी परेशानी होती है बनाने में। अभी सबसे पहले जो हमने कट लगाया है वहाँ से हमें इस फैब्रिक को पकड़ना है और इसके सेंटर में हमें एक छोटा सा कट लगा देना है। तो ध्यान रहे बिल्कुल छोटा सा ही हमें कट लगाना है। तो ये कट हमारा शोल्डर के थोड़े से पास में आएगा। अभी मैंने ये एक स्ट्रिप कट की हुई है कॉलर बनाने के लिए और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने चार इंच की रखी है और इसकी जो लंबाई है वो हमें कम से कम साठ इंच तक लेनी है। अभी सबसे पहले ये जो हमारी पट्टी है इसके सेंटर में हम एक छोटा सा कट लगाएंगे। तो ध्यान रहे बिल्कुल छोटा सा ही हमें कट लगाना है। अभी जो हमने शोल्डर के साइड में कट लगाया था उसके ऊपर हमें इस पट्टी को रखना है। ध्यान रहे कट से कट को मिलाते हुए हमें पट्टी को रखना है और जहाँ पर हमारा साइड वाला कट है वहाँ तक हमें इस पट्टी को पिन से सिक्योर कर लेना है। तो दूसरी साइड भी जो हमारा साइड वाला कट है वहीं तक हम इस पट्टी को पिन से सिक्योर कर लेंगे। उसके बाद हमें इसमें सिलाई लगा देनी है पूरे गले के ऊपर। तो इस तरह से दोनों साइड से हमारी एक्स्ट्रा पट्टी होनी चाहिए। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें छोटे-छोटे कट लगाएंगे क्योंकि ये राउंड वाला पार्ट है इसलिए कट लगाने बहुत ही ज़रूरी है। तो पूरे गले में हमें छोटे-छोटे कट लगा देने हैं। उसके बाद ये जो हमारी एक्स्ट्रा बची हुई पट्टी है उसे हमें उल्टी साइड पर फोल्ड करना है। तो ध्यान रहे पट्टी को हम उल्टी साइड पर फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें पिंस लगा लेंगे ताकि हम इसमें सिलाई आसानी से लगा सकें। तो जहाँ तक हमने पट्टी को अटैच किया है बिल्कुल वहीं तक हमें इसमें पिंस लगा लेनी है।
यानी कि जहाँ पर हमने गले में साइड में कट लगाया है, वहीं तक हमें इस पट्टी को फोल्ड करना है। उसके बाद पहले इसके कोने पर हम एक तिरछी सिलाई लगाएँगे। उसके बाद पूरी पट्टी में हमें सीधी सिलाई लगा देनी है। कोने पर ही हमें तिरछी सिलाई लगानी है। और उसी तरह से जो दूसरी साइड वाली पट्टी है, उसे भी हम उल्टी साइड पर फोल्ड कर लेंगे और इसमें पिंस लगा लेंगे। जहाँ तक हमारा कट है, वहीं तक हमें पट्टी को उल्टी साइड पर फोल्ड करना है। और पहले हम इसमें पिंस लगा लेंगे। उसके बाद जहाँ तक हमने पट्टी को फोल्ड किया है, वहाँ तक हमें इसमें सिलाई लगानी है और इसके कोने पर हम तिरछी सिलाई लगाएँगे। तो देखिए मैंने इसमें सिलाई लगा दी है दोनों ही साइड से पट्टी के ऊपर। अभी जो पट्टी का साइड वाला कोना है, उसे हमें कट कर देना है, यानी कि जो पट्टी का एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे। तो बहुत ही ध्यान से हमें इसे कट करना है। दोनों ही पट्टी के साइड के कोने को जो हमने सिलाई लगाई है, उसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हमें कट कर देना है। उसके बाद हम इस पट्टी को सीधी साइड पर पलट देंगे। तो आप इसे किसी भी नुकीली चीज़ की मदद से सीधी साइड पर आसानी से पलट सकते हैं। तो इस पट्टी को हमें सीधी साइड पर पलट देना है और इसके कोनों को भी हम अच्छे से बाहर निकाल लेंगे। और इसी तरह से जो दूसरी पट्टी है उसे भी हम सीधी साइड पर पलट देंगे। ये पट्टी आपकी बहुत ही आसानी से सीधी साइड पर पलट जाएगी। आप किसी भी पेन की मदद से इसे सीधी साइड पर पलट सकते हैं। तो देखिए मैंने दोनों ही पट्टी को सीधी साइड पर पलट दिया है। अभी जो हमारा बीच वाला फैब्रिक है, यानी कि जो गले का फैब्रिक है, उसकी बॉर्डर को हमें अंदर की तरफ हाफ इंच तक फोल्ड करना है। और जो हमारी गले की अंदर वाली सिलाई है उसे हमें पट्टी के नीचे दबाते हुए इसमें सिलाई लगानी है। तो पहले इसे भी हम पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि हमें राउंड में सिलाई लगाने में आसानी हो। तो पूरे गले का जो फैब्रिक है उसे हमें अंदर की तरफ हाफ इंच तक फोल्ड करना है और जो अंदर की सिलाई है उसे पट्टी के नीचे दबाते हुए हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। तो इस तरह से हमारा कॉलर बहुत ही आसान तरीके से लग जाएगा फिनिशिंग के साथ।
तो पूरे फैब्रिक के ऊपर हम पिंस लगा लेंगे। उसके बाद हमें इसमें सिलाई लगा देनी है। और जो हमारी पट्टी है उसके एक कोने पर भी हम सिलाई लगा लेंगे, यानी कि हमें कवर सिलाई लगा देनी है दोनों पट्टियों के एक कोने के ऊपर। तो देखिए मैंने ये कॉलर अटैच कर लिया है और इसे हम कुछ इस तरह से साइड में बांध लेंगे। तो ये हमारा बेल्ट कॉलर बन चुका है। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो ये मैंने स्लीव को लिया हुआ है। अभी सबसे पहले जो हमारा शोल्डर है वहाँ पर हमें दो इंच पर निशान लगाना है। तो जो हमारा शोल्डर है उसके दोनों साइड पर हम दो इंच पर निशान लगाएंगे। दोनों ही साइड से हमें दो दो इंच पर निशान लगा लेने हैं। उसके बाद जो हमारी स्लीव है उसे हम पिन से सिक्योर कर लेंगे। जहाँ तक हमने दो इंच पर निशान लगाया है वहीं तक हमें इसमें सिलाई लगानी है, यानी कि पिंस लगा लेनी है। दूसरी साइड की स्लीव को भी हमें पिन से सिक्योर कर लेना है, जहाँ तक हमने दो इंच पर निशान लगाया है बिल्कुल वहीं तक। अभी स्लीव का जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक बचता है उसकी हमें छोटी-छोटी प्लीट्स लगा लेनी है। तो सेंटर में आपकी जितनी भी प्लीट्स एडजस्ट हो सकती है उतनी आपको छोटी-छोटी प्लीट्स लगा लेनी है। इस प्लीट्स को आपको ध्यान से बिल्कुल सेंटर में ही सेट कर लेना है। उसके बाद हम इसमें सिलाई लगा लेंगे प्लीट्स को अच्छे से एडजस्ट करते हुए। उसके बाद जो स्लीव की नीचे की बॉर्डर है उसके ऊपर हमें बड़ा टाका करके सिलाई लगानी है गैदर्स बनाने के लिए। और इसी तरह से दूसरे साइड का जो आर्म होल है वहाँ पर भी हम दो इंच पर निशान लगा लेंगे। तो शोल्डर से लेकर दोनों साइड पर हमें दो दो इंच पर निशान लगा लेने हैं। और जहाँ तक हमने निशान लगाया है वहीं तक हमें स्लीव को अटैच करना है दोनों ही साइड से। उसके बाद जो सेंटर में जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक बचता है उसकी हमें छोटी-छोटी प्लीट्स लगा लेनी है। उसके बाद जो स्लीव की बॉर्डर है उसके ऊपर हमें बड़ा टाका करके सिलाई लगानी है गैदर्स बनाने के लिए। तो देखिए मैंने स्लीव में प्लीट्स लगा ली है और इसका पफ कुछ इस तरह से बनेगा और नीचे की साइड पे मैंने बड़ा टाका करके सिलाई लगी है। अभी हमें एक धागे को खींचते हुए इसकी गैदर्स बना लेनी है। तो जितनी आपकी बेबी की नीचे की स्लीव की चौड़ाई है उतनी आपको गैदर्स को अच्छे से एडजस्ट कर लेना है और उतनी ही आपको गैदर्स बना लेनी है एक धागे को खींचते हुए। जितनी आपकी बेबी की नीचे से स्लीव की चौड़ाई है उतनी आपको गैदर सेट कर लेना है।
तो मैंने इसकी चौड़ाई छः इंच तक रखी है। आप अपनी पसंद से इसकी चौड़ाई कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अभी मैंने ये पट्टी कट की हुई है और इसकी चौड़ाई मैंने चार इंच की रखी है। अभी जो भी हमने गैदर्स बनाई है उसके ऊपर हमें पट्टी को सीधी साइड से रखना है और इसमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरी साइड के स्लीव के ऊपर भी हम गैदर्स को अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। और गैदर्स को एडजस्ट करने के बाद हम इसके ऊपर भी पट्टी को अटैच कर लेंगे सीधी साइड से ही। तो देखिए मैंने इसमें पट्टी अटैच कर ली है दोनों ही स्लीव के ऊपर। अभी इस पट्टी को हमें उल्टी साइड से हाफ इंच तक अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद जो हमारी अंदर की सिलाई है उसे पट्टी के नीचे दबाते हुए इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। पट्टी को एक और बार फोल्ड करते हुए इसमें हम सिलाई लगाएंगे और दूसरी स्लीव की जो पट्टी है उसे भी हम एक बार फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगाएंगे। उसके बाद हम इसे दोबारा से फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने पट्टी में सिलाई लगा दी है दोनों ही साइड से। अभी इसे हम उल्टा कर लेंगे और जहाँ तक हमारी स्लीव है वहाँ तक हमें सिर्फ एक इंच का गैप रखते हुए इसमें फिटिंग की सिलाई लगानी है और नीचे की तरफ हम दो इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर लेंगे दोनों ही साइड से। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है दोनों ही साइड से और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी ये जो हमने बेल्ट अटैच किया है उसे हमें अच्छे से बो बनाते हुए नेक के ऊपर सेट कर लेना है। इस तरह से हमें इसमें अच्छे से बेल्ट को टाई अप कर लेना है। ये बेल्ट हमारा साइड में रहेगा और इसका लुक कुछ इस तरह से आएगा। तो इसी के साथ ही हमारा designer side belt collar top बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much guys.